Good afternoon students. Today we will study chapter 8 our environment. इस चैप्टर में हम लोग अपने आसपास के वातावरण के बारे में पढ़ेंगे। So environment is the natural world in which people, animals and plants live. Environment क्या है, ठीक है, हमारा वातावरण क्या है, ये एक प्राकृतिक दुनिया है, ठीक है, जहाँ पे लोग रहते हैं, जानवर रहते हैं, पेड़ पौधे रहते हैं। It consist of both living and non living things. और एनवायरनमेंट uh, में दोनों तरह की चीज़ें आती हैं, लिविंग थिंग्स भी, नॉन लिविंग थिंग्स भी। Proper conservation of environment is necessary for survival of life on our planet. अब हमारे एनवायरनमेंट को प्रॉपरली कंजर्व करना, ठीक है, हमारे एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना जो है वो ज़रूरी है इस प्लानट पे रहने के लिए, इस प्लानट पे सर्वाइव करने के लिए, किसी भी जीवन को सर्वाइवल के लिए हमें एनवायरनमेंट को कंजर्व करके रखने की ज़रूरत है। So it is our duty to protect our environment. तो इसी वजह से ये हमारी ड्यूटी है कि हम अपने वातावरण के, अपने आसपास के वातावरण को बचा के रखें, उसे प्रोटेक्ट करें। Nowadays our environment is facing a lot of threats, many of which are due to our own negligence. अब आ, आज के समय पे जो हमारा वातावरण है वो कई सारी मुसीबतों का सामना कर रहा है, जिसमें से कई प्रॉब्लम्स जो हैं वो ऐसी हैं जो कि हमारे ध्यान ना देने की वजह से है, ठीक है, हमारे नेग्लिजेंस की वजह से हमारे आसपास का वातावरण जो है वो कई सारी प्रॉब्लम्स को फेस कर रहा है। So it is high time, ठीक है, we acted upon these issues and made it as beautiful and natural as it was earlier. तो ये अभी सही समय है कि हम इस मुद्दे पे एक्ट करें, ठीक है, हमारा जो एनवायरनमेंट है उसे उस पर ध्यान दें, उसे प्रोटेक्ट करें और उसे खूबसूरत बनाएं और प्राकृतिक बनाएं जैसे ये पहले था, ठीक है, जैसे हमारा पहले वातावरण था जो बहुत ही साफ़ सुथरा, स्वच्छ था, सुंदर था, उसी तरह ये सही टाइम है कि हम इस इशू पे ध्यान दें और अपने वातावरण को खूबसूरत बनाएं, प्राकृतिक बनाएं जैसे ये पहले था। So clean surroundings are necessary for us to stay healthy. हमारे आसपास का जो वातावरण है, हमारे आसपास की जो सराउंडिंग्स है वो आ, हमें हेल्दी रखती हैं, ठीक है, तो वो ज़रूरी है कि उस वो साफ़ हो, साफ़ सुथरी सराउंडिंग हो, हमारे आसपास का वातावरण जो है वो साफ़ सुथरा हो ताकि हम हेल्दी रह सकें। So dirty surroundings can cause many dangerous diseases. अब अगर हमारे आसपास का वातावरण जो है वो गंदा होगा तो वो उसकी वजह से कई सारी खतरनाक बीमारियां हो सकती हैं। So there are many ways to protect our environment. तो बहुत सारे तरीके हैं जिससे हम अपने वातावरण की रक्षा कर सकते हैं, उसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। Some of them are the following. अब उनमें से कुछ जो तरीके हैं वो आपको यहाँ पे दिए हुए हैं जिसको फॉलो करके हम अपने एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो पहला पॉइंट आपको दिया है यहाँ पे, Do not throw waste materials or garbage on roads or other public places. Use dustbin. सबसे पहली पॉइंट जो कि हमें ध्यान में रखना है, जो कि हमारे एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट कर सकता है अगर हम इसे फॉलो करें, do not throw waste material, मतलब जितना भी कूड़ा कचरा है, जो भी वेस्ट मटेरियल है या फिर गार्बेज है, उसे हमें रोड पे या फिर पब्लिक प्लेसेस पे नहीं फेंकना चाहिए, है ना। हमें डस्टबिन्स का इस्तेमाल करना चाहिए, चाहे वो हमारा घर हो या फिर बाहर पब्लिक प्लेस हो, ठीक है। कहीं पे भी हमें कोई भी वेस्ट मटेरियल या गार्बेज जो है वो डस्टबिन में थ्रो करना चाहिए। Next is avoid the use of plastic bags which are a serious threat to environment. और प्लास्टिक के जो बैग्स होते हैं उसका हमें इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, जो कि हमारे एनवायरनमेंट को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक है। तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए, प्लास्टिक बैग्स को यूज़ करने से बचना चाहिए। हमें प्लास्टिक बैग्स का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। यूज़ पेपर और क्लॉथ बैग्स इंस्टेड, और उसकी बजाय हमें पेपर के या फिर कपड़े के बने बैग्स जो हैं उसका इस्तेमाल करना चाहिए। Next is do not spit, urinate or defecate in open or public place. हमें क्या करना चाहिए, पब्लिक प्लेसेस पे, ठीक है, रोड पे कहीं पे भी स्पिट नहीं करना चाहिए, मतलब थूकना नहीं चाहिए, यूरिन पास नहीं करनी चाहिए, टॉयलेट नहीं करनी चाहिए, है ना। कोई भी पब्लिक प्लेस पे हमें इस तरह का काम नहीं करना चाहिए। Next is do not pollute the rivers by throwing any waste material. और जितनी भी नदियां हैं उसमें किसी भी तरह का कूड़ा कचरा, जो भी वेस्ट सामान होता है, जितना भी वेस्ट मटेरियल होता है, उसे हमें रिवर्स में नहीं थ्रो करना चाहिए। हमें नदियों को पोल्यूट नहीं करना चाहिए। So these are some ways to protect our environment. ये कुछ तरीके हैं जो मैंने आपको अभी बताए, फोर पॉइंट्स, ठीक है, इस जिससे हम अपने एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट कर सकते हैं अगर हम इसको अच्छे से फॉलो करें। So students, I hope you have understood this much. Now we will continue this chapter tomorrow. Thank you.